ओम नमः शिवाय। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना YouTube Channel पर। आज मैं आपको आठ राशियों की जानकारी दूँगा। ये राशियाँ विशेष भाग्यशाली रहने वाली हैं मई और जून के महीने में। इन राशियों को पुत्र प्राप्ति का आशीर्वाद मिल चुका है और पुत्र प्राप्ति के लिए विशेष रूप से आपको भी कुछ बातों का ध्यान रखना होगा। जो व्यक्ति पुत्र चाहते हैं, धन चाहते हैं, विद्या क्षेत्र में सफलता चाहते हैं या जिनकी शादी के योग नहीं बन पा रहे, तो उन राशियों को क्या करना चाहिए, उन राशि वालों को कैसे, कौन से ऐसे उपाय करने चाहिए जिससे उनकी मनोकामना पूरी हो। पुत्र प्रा-, पुत्र प्राप्ति के लिए कुछ बातों का विशेष रूप से ध्यान रखा जाता है। सबसे पहला है कुंडली का योग। अगर कुंडली में पुत्र योग है और आपको संतान प्राप्ति नहीं हो पा रही है तो इस बात का विशेष रूप से ध्यान रखना चाहिए कि कोई ना कोई दोष है, कोई ना कोई रुकावट है जिसकी वजह से संतान प्राप्ति में परेशानी आ रही है। कई प्रकार से रुकावटें आती हैं। पितृदोष है, पितृदोष के कारण रुकावटें आती हैं, या ऋण दोष है, या गुरु अस्त है, गुरु शुभ नहीं है, शुभ स्थिति में नहीं है, या मंगल सूर्य शुभ स्थिति में नहीं है। तो ये ऐसे योग होते हैं जिनके द्वारा अनेक प्रकार की परेशानी आती है। संतान प्राप्ति के साथ साथ में धन प्राप्ति भी परेशानी आती है। सबसे पहले आप कुंडली चेक कराएँ, कुंडली में योग है तो आपको कुछ उपाय नियमित रूप से करने चाहिए, कुछ बातों का विशेष रूप से ध्यान रखना चाहिए। देखो, शास्त्रों के हिसाब से जिसके भी संतान प्राप्ति नहीं हो पा रही है उसे नियमित रूप से पितृ पूजा जरूर करनी चाहिए, पितरों का पूजन करना चाहिए, नियमित रूप से देव पूजन करना चाहिए, जिससे पुत्र प्राप्ति के योग बन जाते हैं। मई और जून ये दो महीनों में आठ राशियों के पुत्र प्राप्ति के बहुत ही अच्छे योग हैं। सबसे पहली है mesh Rashi. mesh Rashi के पुत्र धन प्राप्ति के योग हैं, पुत्र संतान प्राप्ति के अच्छे योग हैं। दूसरा, स्वास्थ्य, कैरियर, नौकरी, ये जो ऑप्शन होते हैं इंसान के सामने कि हमारी नौकरी कैसी रहेगी, हमारा स्वास्थ्य कैसा रहेगा, हमारा कैरियर अब कैसा रहेगा, तो इस उद्देश्य के लिए mesh Rashi बेस्ट है। mesh Rashi को इस बात के लिए कोई चिंता नहीं करनी चाहिए। नियमित रूप से हनुमान जी की पूजा आपको जरूर करनी चाहिए। मंगलवार मंगलवार को हनुमान जी को चोले चढ़ाएँ और प्रसाद, लाल बूंदी का प्रसाद हनुमान जी को अर्पण करके और वह बांटें। दूसरी जो राशि है बहुत ही अच्छी रहने वाली है, जिसमें चतुर्थ ग्रह योग बनेगा, वह है वृषभ राशि। वृषभ राशि वालों को भी संतान और धन प्राप्ति की ओर से निश्चिंत रहना चाहिए। इनका भी बहुत ही अच्छा योग है और आने वाले समय में अच्छी खासी सफलता इनको मिलने वाली है।
आपका मान सम्मान बढ़ेगा। क्रोध को आपको काबू में रखना है। धन आपके पास अचानक आएगा। माता लक्ष्मी की कृपा होगी। संतान प्राप्ति के योग आपके रहेंगे। ये दो महीने आपके लिए बेस्ट हैं। संतान यानी कंस के लिए भी और जिनकी डिलीवरी है उनके लिए भी बहुत ही अच्छे योग है। तीसरी जो राशि है जिसका मई और जून ये दोनों महीने शुभ रहने वाले हैं, वह है मिथुन राशि। मिथुन राशि का बहुत ही अच्छा योग है। बुध अच्छी स्थिति में आ जाएंगे, जिससे अच्छा खासा लाभ मिलेगा, व्यापार अच्छा चलेगा। संतान प्राप्ति के लिए विद्या क्षेत्र में भी थोड़ी कठिनाई है, लेकिन सफलताएं मिलेंगी। आपका कैरियर के जो टेंशन है आपकी, वह भी आपको लगभग सही रहेंगे। कोई मंगल कार्य भी आपके परिवार में होगा। बुध आपके स्वामी हैं और गणेश जी की पूजा आपके लिए बहुत ही हितकारी है। प्रति बुधवार को गणेश जी की पूजा करें, उनके सामने दीपक जलाएं, उनके सामने हरी वस्तु अर्पण करें, गौ माता को हरी वस्तु खिलाएं, यह आपके लिए बहुत ही जरूरी है। अगली जो राशि है जिसका मई और जून में बहुत ही अच्छा योग है, वह राशि है Singh Rashi. Singh Rashi का बहुत ही अच्छा योग है मई जून में। पुत्र, धन, स्वास्थ्य, वाहन, मकान, भूमि जायदाद, हर प्रकार के क्षेत्रों में, राजनीतिक क्षेत्रों में भी आपको लाभ मिलेगा, बहुत ही अच्छा। तो सूर्यदेव को जल आपको प्रतिदिन देना है, इस बात का विशेष रूप से ध्यान रखें और भगवान शिव जी की पूजा भी करते रहें। अगली जो राशि है जिसका भाग्य अच्छा रहेगा और लगभग बहुत ही बढ़िया रहने वाला है, वह है कन्या राशि। ये दो महीने कन्या राशि के लिए भी अच्छे रहने वाले हैं। हालांकि जैसे समय बीतेगा आगे और अच्छा योग आएगा, लेकिन पुत्र, धन, संतान, नौकरी, स्वास्थ्य के मामले में इनका भी योग बहुत ही अच्छा है। लेकिन कहीं भी आपको पैसा नहीं फंसाना है, इस बात का विशेष रूप से ध्यान रखें, क्योंकि इतनी अच्छी भी नहीं चल रही आपकी, सम प्रकार के जो है आपका योग चल रहा है। वहीं तुला राशि वालों को भी लाभ मिलेगा। तुला राशि वालों का अप्रैल का महीना बहुत ही अच्छा गया था। मई और जून के ये दो महीने मध्यम प्रकार के रहेंगे, सफलताएं भी मिलेंगी, कुछ असफलताएं भी मिलेंगी, मध्यम प्रकार का योग आपका रहेगा। नियमित रूप से भगवान शिव जी की और माता दुर्गा की आराधना आपके लिए बहुत ही जरूरी है। पैसा कहीं ना फंसाएं, यहाँ काम कर रहे हैं वहां करते रहें, घर वालों की इज्जत करें, मान सम्मान करें, बड़ों की इज्जत करें, तो आपका समय जरूर बदलेगा। भगवान की तरफ आप ध्यान रखें। अगली जो राशि है वह है बहुत ही शुभ रहने वाली है इन दो महीनों में, धनु राशि। धनु राशि का योग इन दो महीनों में अच्छा है। विद्या क्षेत्र, कैरियर, संतान, स्वास्थ्य, ये जो चीजें हैं इनमें धनु राशि का योग अच्छा रहेगा।
ग्रहण का शुभ योग है, गुरु शुभ स्थिति में है, सूर्य शुक्र ये सभी शुभ स्थिति में है। नियमित रूप से बृहस्पतिवार की पूजा आपको करनी है, भगवान शिव जी की पूजा करते रहें, आप अपने इष्ट देवता की भी पूजा करते रहें। अगली जो राशि है वह है कुंभ राशि। दोस्तों कुंभ राशि के लिए ये दो महीने बहुत ही अच्छे रहने वाले हैं। देखो कुंभ राशि वालों का मान सम्मान बढ़ेगा। कुंभ राशि वालों के लिए ये व्यापार और नौकरी के मामले में भी दो महीने बहुत ही अच्छे रहेंगे। वही पुत्र प्राप्ति का भी योग बनेगा, पुत्र प्राप्ति का भी योग बनेगा कुंभ राशि का। वही मान सम्मान बढ़ेगा, परिवार में मंगल कार्य संपन्न होंगे। लेकिन ध्यान रखें, किसी भी व्यक्ति के ऊपर भरोसा कम करना है और किसी पर भी आंख बंद करके आप विश्वास करके ना चलें। अपने सावधानी पूर्वक कार्य करें तो आपको सफलताएं जरूर मिलेंगी। कुंभ राशि वालों के लिए बहुत ही अच्छा है ये दो महीने। पुत्र प्राप्ति के लिए विशेष रूप से कई बातों का ध्यान रखना जाता है। यानी कि राशि में पुत्र प्राप्ति के योग बन रहे तो आप निष्फिक्र हो जाए। देखो कुंडली का योग भी है, दूसरा स्वास्थ्य भी आपका अच्छा होना चाहिए, यानी संतान प्राप्ति के लिए आपका स्वास्थ्य होना बहुत ही अच्छा है, जिससे जो हार्मोन्स होते हैं जिनकी वजह से पुत्र प्राप्ति होती है वो अनबैलेंस ना हो, इस बात का विशेष रूप से ध्यान रखना है आपको। पौष्टिक आहार लेते रहें और शास्त्रों के हिसाब से कुछ दिन बताए गए हैं उनका भी विशेष रूप से आप ध्यान रखें तो निश्चित रूप से आपकी मनोकामना पूरी होगी और भगवान की तरफ भी आप ध्यान रखें। तो ये दो महीनों का राशि फल था, बहुत ही अच्छा योग है, शुभ योग है। भगवान कृपा से अवश्य ही आपकी मनोकामना पूरी होगी। तो वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।